उत्तराखंड हाई कोर्ट ने देवस्थान बोर्ड के गठन के खिलाफ दाखिल की गई याचिका को खारिज कर दिया है, जिसके बाद बीजेपी अध्यक्ष बंशीधर भगत ने न्यायालय के फैसले का स्वागत किया है और इनका कहना है कि राज्य सरकार ने देवस्थानम बोर्ड का गठन सभी नियमों के आधार पर किया है और देवस्थानम बोर्ड से राज्य में धार्मिक पर्यटन और ज्यादा सशक्त होगा। इतना ही राज्य सरकार ने सब लोगों की धार्मिक भावनाओं का ख्याल रखा गया है, इसलिए इसका विरोध करना गलत है और अब न्यायालय ने सरकार के इस फैसले को सही ठहराया है। गौरतलब है कि देवस्थानम बोर्ड के गठन को लेकर सुब्रमण्यम स्वामी ने हाई कोर्ट में पी I L दाखिल की थी, जिस पर आज कोर्ट ने अपना रुख साफ कर दिया है। आप देख रहे हैं देहरादून से मोनू राजपूत की रिपोर्ट।
देवस्थानम बोर्ड सरकार ने बहुत सोच समझ के लागू किया था, लेकिन कुछ लोग कोर्ट में चले गए थे। आज माननीय न्यायालय ने सोच समझकर उसमें निर्णय लिया है। हम न्यायालय के इस निर्णय का हृदय से स्वागत करते हैं और मैं लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि कुछ लोगों को अटपटा लग रहा होगा, लेकिन सब मिला के देवस्थानम बोर्ड की स्थापना के पीछे जो हेतु है, जो मंशा है, वो ये है कि हमारे जो देश विदेश के पर्यटक चारों धामों की यात्रा को आते हैं, उनको सुख सुविधाएं मिलें ताकि वो बहुत ज़्यादा और आकर्षित होकर बड़ी मात्रा में हमारे प्रदेश में आएँ। और हमने कहीं भी वहाँ के जो पुजारी लोग हैं, पंडित लोग हैं, उनके हितों पर कोई कुठाराघात नहीं किया है। उनके हित सुरक्षित हैं ये मान करके हमने इसका गठन किया है और काफ़ी लोगों से बातचीत इसमें हुई है। अब एक एक व्यक्ति से बातचीत नहीं की जा सकती, जो उनके लोग हैं उनसे बातचीत की हुई है और उसके बाद कोई निर्णय हुआ है सरकार का। और कोई दिक्कत किसी को है तो वो आके अपनी बात कर सकते हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी से बात कर सकते हैं, उस पर देख लेंगे कि कोई दिक्कत बहुत ज़्यादा अगर कहीं पर है और ऐसा लगता है कि उसमें संशोधन होना चाहिए तो उसको किया जा सकता है। लेकिन सब मिला के इन ऑल देवस्थानम बोर्ड प्रदेश के लिए हितकारी है। प्रदेश में आने वाले देश विदेश।